राम प्रतिग्ना कौने कैवाई जो तेने जानवी अने समझ भी होई तो एउध्यानी पासी आविला सराई रासी गामनी मुलाकात लेवी पड़े क्षत्रियों नू आ गाम जे 500 वरस्ती एक प्रतिग्ना साथी बंधायलू छे ते गाम आखरे बंधन माती मुक्त थवानू छे नमस्कार आप जो इल्याशो संदेश न्यूज तमाली साथे सत्यानी साथे संदेश विशेश साथे हूँचू आपनी साथे विकास मकवाना क्षत्रियों नू मान होई छे माथे पागडी परन्तु आ माथा 500 वरस्ती खुलाच छे अने आ पेडा किटली अस अय छे तेक सुर्य वन्षी क्षत्रियत समझी छके सराय रासी गा में पोताना आरध्य एवा श्री राम ना मान माटे पागडी नहीं पेरवानों प्रण लिथो अने प्रण आजे पन राम मंदिर ना निर्माण नी रामा अकबंद छे जये श्री राम! जये श्री राम! रगुकूल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए महराणी कहके ये राजा दर्शरत पासे बे वचन मांगया एक वचन माँ तेमने भरत माटे अयो ध्यानी राशकादी मांगी तो बीजा वचन मां तेमने कोश्यला नंदन माटे चवद वरश्णों वनवास मांगयो कोई बांड जाने रदयने चेरी नाखे तेवा कैकै न वचनों राजा दर्शरत ना हैया पर वांक मांड चलाव्या हता राजा दर्शरत कैकै ने आजयेजी करेचे बेहाथ जोड़ेचे अने कहेशे एक एक माता थएने तो आटली कठोल ना बनेचे विजो कोई वचन मागेले परन्थु कैकै अडग रहेचे अने राजा दर्शरत ने कहेशे जो तमने वचन निभावामा मुश्केली पड़ती होई तो वचन आपमानों तमारों निर्णै परत्पण लेई शको छो कैगेई ना वचनों सांबडी राजा द्रश्रत कहे छे रगुकूल रीत सदा चली आई पराण जाए पर वचन न जाए अउध्यान राजा द्रश्रत ना वचन नुँ मान पुत्र श्री राम पन राखे छे अने पितानी आग्नानों पालन करता प्रभूश्री राम माता सीता अने भाई लक्ष्मन 14 वरश्ना वनवास माटे जता रहे छे रामायन आकिस्ताने वाद अहिया कैम कराई आकिस्तों तो सव कोई जाने छे तेवा सवाल स्वापा विक्रिते तमने थाई तो तमारा सवालनों जवाब छुपायलो छे अउध्या पासे आवेला सरह पासी गाम मा अवद नगरिती मात्र 10 किलोमेटर न अंतरे एक गाम आवेलो छे जैनु नाम सरह रासी छे आगाम वापस्ता लोकोने सूर्यवन्षी कहवाये छे आगाम मा रहता सूर्यवन्षयोंना पुर्वजोए एक प्रतिकना लिधिया दि अने 500 वरश माद पन अहिया दरेक पेठी टे प्रतिकना पर अडग रही छे आ प्रतिक न्याने राम प्रतिक ना कही पन संभूधाये छे जानों कई छे ए राम प्रतिक न्या रुत्मानी वाद जारे क्षत्रियों माटे आवे अने पन रगवंशियों माटे आवे तो एनी वातज कहीं कलग होई छे करण के रगवंशियों माटे आ पागडी एमना माटे आन बान अने शान करता पन पोतानों जीव समान वाली होई छे कारण केमना मोभानू प्रतिक छे आप पागडी क्षत्रियों माटे खुब महत्वानी एटला माटे पन छे कारण के क्षत्रियों पोतानी पागडी कोई पन कीमते कोई नी पन सामे जोकावता ना थी अनि एटलाज माटे मारे एक तुलसी दास नी वाद साथे वाद ने आगल वधार वी शे तुलसी दास जी कहता हाता के प्रभु राम माटे जारे प्रभु राम एमने मलवा माटे जाए शे तो एक वाद करे शे के तुल्ची मस्तक तब नमे जब धनूस बान लो हाथ धनूस ने बान लिने जो भगवान राम सामे अवे तोज महरू मातू तमने नमशे क्षत्रियो तेनेत नमे शे के जा प्रभु राम होए अन प्रभु राम छिल्ला 500 वर्षती टाट मा बेठा हता अने टलाज माटे क्षत्रियो पोतानो ठाट छोड़ी दिदो माथे बंधाती पागडी छोड़ी दिदी अचोडवा पाचलनों इतिहास सोंचे अयोध्यानी बगल मावेलो गाम छे आ गामना संगर्षनी कहानी सोंचे एनी पाचल रहलो रोचक तथ्य सोंचे ए तमाम वाबत लाओनों वस्वाट छे अहीं आ त्रण सरकारी शाड़ा छे एक कॉलेज छे तो त्रण आंगलबाडी कैंद्रों छे आ गाम माँ चारसो माथी 350 घर शत्रियो ना छे आ गामना क्षत्रियो ए प्राण जाये पर वच्छन ना जाये ते रघुकूर्णी रेतने अनस्वरी छे पांचो वरश अगाउ सरायरासी गामना आ राजपूतो ना वन्चो जोजे प्रतिक ना लिदिया थी कि जिया सुधी राम लिल्लानों मंदिर फरी नहीं बने त्यासुधी माथे राजपूतो निशान कहवाती पागडी नहीं चड़ाविये तो बग पर जूता पर नहीं प गर्वती छाती फूली जाए एमना मुखेती सांबली शूँग। अब आद राम लिल्लानों मंदिर ना होवाने कारणे प्रतिक ना ले ली थी कि हवे तो राम मंदिर बन्छे राम लिल्ला विराश्चे जारिच माथे पागडी पेराश्चे हम अपने सम्मान की रक्षा हम अपने गौरों की रक्षा नहीं कर पाए हमाए प्रभु शीराम चंदर जी का मंदिर हमारी आँखों के सामने ढह गया तो तो संपूर सुर्वन्सी समान ने चोटा ये सोचा ये जूटी शान दिखाने का कोई अर्थ नहीं हम अपने सर पे पगड़ी रखें चाता रखें और जूता पहने और दिखाए हम सम्मानी इत इंसान है तो हमारे पास सम्मान का कुछ बचा है नहीं था क्योंकि आपके पुर्वजों ने ये प्रण लिया कि जब तक पुना उस अस्थान पर अपने प्रभुशी राम चंद्री को स्थापित नहीं करेंगे हम पगड़ी चाता और वो जूते जो होता है वो उसका जूती जो होती थी हमारी उसका सेवन ने कर उसको हम नहीं पहनेंगे क्योंकि हम वो शान दिखाना कोई अर्थ नहीं है जब हमारा शान जब तक वापस नहीं आएगा हम वापस से अपनी शान को नहीं पहनेंगे उस समय कार सेवक उतनी दूर से आय तो उनके पास शरण नहीं था उन संपूर कार सेवकों को गाम सभा सरायरासी के शत्रियों ने अपने घर में शरण दिया था प्रते घर में तीन तीन चार चार कार सेवक निवास करते थे और यहां की महिलाएं लगातार उनको भुजन कर राजपुतु माटे पागडी सौती सन्मानिय छे, परन्तु वाद आरधेना सन्मान निहावे, त्यारे सराय रासी गामना पुर्वोजोए, पागडी न पेहरमानू प्रण लेधु। सराय रासी गामना राजपुतु माथिय पागडी धारण कस्छे। असाते लगन प्रसंग मापन माणवाबंधा शे। 22 तरिक का वो दिन होगा जब प्रभुराम अपने दर्बार में बैठेंगे, अपने मंदीर में बैठेंगे, फिर आप पगडी बानेंगे। और फिर सर पर जो हम लोग च्छाता हैं लेगे, च्छाता भी लगाएंगे, पैर में जूते भी पहनेंगे, और हमार यहां शादी भी आओ में माणवाबंधा शाया जाता है। तो उस तब से तो आप उस परमपरा को फिर हम लोग लागू करेंगे। और खुशियों मनाएंगे अपना गोलात मासा जिसके पास जो भी होगा हूँ अपना उसका खुशी का जहार करेंगे। जोई छे लोई वहावियों छे परन्तु हवे दिवस आवियों छे कि जमना सर पर पागडी फरी थी आओ शे। प्रतिक छे माननू प्रतिक छे ए प्रतिक अना सर पर फरी एक वार्शु सोभित थे। वड़ा प्रधान मोधी जारे वर्च उकणी सो मानू मा आरेसेस ना पूर्व प्रतिक ना लिदिया थी। ज्यां सुधी मंदिर नू निर्मान नहीं थाय त्यां सुधी त्यों राम लिल्ला ना दर्शन नहीं करे। जारखन्ना धनबाद मा रहता 85 वर्षिय सरस्वती देविये राम मंदिर माटे मौन रत्मी प्रतिक ना लिदिया थी। जब तक राम लिल्ला को नहीं देख ले अपने हांसे इस मंदिर में तब तक में मौन वर्ष में रहूंगी। तो सराय रासी गामना लोकोई 500 वरस्ती पागिडी न पहरवानी प्रतिक ना लिदि। त्यारे राम लिल्ला अयोध्या माँ विराश मान थायत आनी रहा हावे दरेक राम भक जोहिरे ओछे। त्यारे नमात्र राम लिल्ला राम मंदिर मां विराज मां थशे परंतु साथ है ए प्रतिकना पोण थशे चे राम मंदिर ना प्राण प्रतिष्टा महुत सो माटे लेवा माविया दी गहणा लोको शहीद थे गया संगर्ष्णी पाचल परंतु आ गाम नी आन बाना निशान जे पागडी फरी एक्वारियम ना शेर पर सवार थशे अन एटलाज माटे आ गामना लोको नी आवखत नी दिवाडी त्रेता यूग वाडी दिवाडी हशे कैमरा परसन नरेश वाधिर साथे मनीश पुरोईद संदेश न्यूज अयोध्या